हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं जय और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल jay helps में। गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UIDAI की तरफ से जो न्यू अपडेट आई है कि जिन लोगों का आधार 10 वर्ष पहले बना था उन लोगों को डॉक्यूमेंट सत्यापन करवाना होगा। इसी के बारे में आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगा ताकि आप भी घर बैठे खुद से अपने आधार में डॉक्यूमेंट सत्यापन कर सके। तो गाइज आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल jay helps को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन का भी बटन अवश्य दबा दीजिएगा ताकि हमारी तरफ से जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो गाइज, अपने आधार में डॉक्यूमेंट सत्यापन करवाने के लिए सबसे पहले आप किसी भी ब्राउज़र में आप सर्च करेंगे myaadhaar। आप यहाँ पर सिंपली सर्च कर लेंगे myaadhaar, और जैसे ही आप myaadhaar सर्च करेंगे तो आपके सामने myaadhaar का पोर्टल इस तरह से आ जाएगा। तो सिंपली आपको इस पोर्टल पर विजिट कर जाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर myaadhaar का जो है पोर्टल इस प्रकार से आ चुका है। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप वहां से सीधे इस पोर्टल पर आ सकते हैं। तो सिंपली फ्रेंड्स आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो गाइस, जैसे ही myaadhaar पोर्टल पर आप आते हैं तो आपके सामने कुछ इस टाइप से डैशबोर्ड देखने के लिए मिल जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सिंपली नीचे आ जाना है और जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको लॉगिन का एक ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स सिंपली आपको इस लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नया इंटरफेस इस टाइप से देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका आधार नंबर डालना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटर आधार। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा कोड को डालना है। देन यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपने आधार को फिलअप करके देन कैप्चा कोड को फिलअप करके सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। तो गाइज यहाँ पर आप अपने आधार नंबर को फिलअप कर लेंगे, देन कैप्चा कोड को फिलअप करके यहाँ पर आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। और जैसे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेज दिया जाएगा। देन यहाँ पर आप अपने ओटीपी को फिलअप करेंगे। आप देख सकते हैं हमें ओटीपी प्राप्त हो चुका है। तो सिंपली हम यहाँ पर अपने ओटीपी को फिलअप कर देंगे। देन यहाँ पर फ्रेंड्स हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम सिंपली लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस टाइप से एक नया डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट कॉर्नर पर जो है आपका यहाँ पर फोटो जो आधार कार्ड में लगा हुआ है इस टाइप से देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पर आपको सिंपली नीचे आ जाना है फ्रेंड्स। और जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पर जो है सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि download Aadhaar, order Aadhaar PVC, name, gender, date and birth and address update, bank linking status, generate virtual ID, lock unlock biometrics, authentication history, offline eKYC इत्यादि सारी जानकारी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। और सबसे नीचे जब आते हैं तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपडेट का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है।
फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपडेट का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर लिखा हुआ है click here to upload your proof of identity POI and proof of address documents. This service is free of cost till 14 जून 2023 तक। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है 14 जून 2023 तक जो है आप मुफ्त में आप इसको डॉक्यूमेंट को अपडेट कर पाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर चार्ज देना होगा। तो अभी फ्रेंड्स फ़िलहाल आप इसे फ्री ऑफ कॉस्ट में डॉक्यूमेंट अपडेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस आइकॉन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने फिर से एक नया डैशबोर्ड कुछ इस टाइप से देखने के लिए मिल जाता है। आप यहाँ पर देख पाएंगे, यहाँ पर जो है इस प्रकार से आपको जानकारी देखने के लिए मिल जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो नेक्स्ट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से नया डैशबोर्ड आ चुका है। तो फ्रेंड्स सिंपली यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर से एक बार यहाँ पर आपको नेक्स्ट का बटन मिल जाएगा, तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस टाइप से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा, देन यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन आएगा। तो थ्री स्टेप में यह है। तो फ्रेंड्स आप सिंपली यहाँ पर नीचे आ जाएंगे। नीचे आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका नाम, gender, date of birth, address देखने के लिए मिल जाता है। तो फ्रेंड्स आपको यहीं पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, I verified that the above details are correct. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इसको टिक कर देना है। जैसे आप इस पर टिक कर देंगे, यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप यहाँ पर वेरीफाई कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप से डैशबोर्ड देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइडलाइंस फॉर अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स, और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स का साइज जो है शुड बी लेस देन दो एम बी, दो एम बी से कम होना चाहिए। और supported file formats are J P E G, P N G and P D F में होना चाहिए। तो फ्रेंड्स आपका जो डॉक्यूमेंट्स होगा वह दो एम बी का होना चाहिए और जे पी ई जी या पी एन जी या पी डी एफ फॉर्मेट में होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे चले आना है। नीचे आने पर आप जो है please upload proof of identity P O I documents का ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर जो है आप सिंपली अपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर जैसे कि आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस प्रकार से आपको यहाँ पर बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप इनमें से किसी भी एक डॉक्यूमेंट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं driving licence, disability card, Indian passport, Kisan photograph passbook, MNREGA card, labour card, job card, marksheet. इस प्रकार से आपको बहुत सारे यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप इस प्रकार से आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हो आप उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। फ़िलहाल अभी मैं यहाँ पर जो है अपने डॉक्यूमेंट्स में जो है पैन कार्ड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर पैन कार्ड को सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमारे सामने कुछ एडवाइजरी आ जाती है। तो सिंपली हम ओके पर क्लिक कर देंगे और फ्रेंड्स आपको सिंपली यहाँ पर जो है अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पर अपने वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में पैन कार्ड या ई पैन कार्ड को सेलेक्ट किया हूँ तो यहाँ पर जो है आपको नीचे में view details and upload documents का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कंटिन्यू टू अपलोड पर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपने फाइल मैनेजर से अपने डॉक्यूमेंट्स को सेलेक्ट कर लेंगे और फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मैं अभी पैन कार्ड को सेलेक्ट किया हूँ तो सिंपली हम अपने पैन कार्ड को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह अपलोडिंग हो रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में यहाँ पर जो है सौ परसेंट यह अपलोड हो चुका है। तो फ्रेंड्स देन यहाँ पर हमारा पहला डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सिंपली नीचे चले आना है। नीचे आने पर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा please upload proof of address documents. यहाँ पर आपको नीचे आने पर यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा select valid supporting document type. तो फ्रेंड्स जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो फिर आपके सामने कुछ इस टाइप से बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट आ जाएगा।
तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट दिया गया है। तो यहाँ पर आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हो आप उनको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पर जो है बैंक पासबुक सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंक पासबुक का भी यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, schedule commercial bank notified by RBI passbook, जो भी post office saving account passbook with sign and stamp of issuing official. तो फ्रेंड्स सिंपली हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। देन यहाँ पर जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से जानकारी आ जाती है। तो फ्रेंड्स सिंपली यहाँ पर आपको नीचे चले आना है और सिंपली यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अभी बैंक पासबुक को सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर जो है आपके जो बैंक पासबुक होगा उसमें आपके फ़ोटो पर जो है स्टाम्प एंड सिग्नेचर होना चाहिए। तो फ्रेंड्स सिंपली आप यहाँ पर view details and upload documents पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कंटिन्यू टू अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आप इस पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद आपका जो है यहाँ पर फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा और अपने फाइल मैनेजर से जो है आप यहाँ पर अपने पासबुक को अपलोड कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पहले से यहाँ पर रखा था तो मैंने अपने पासबुक को यहाँ पर अपलोड कर दिया है। तो फ्रेंड जो पासबुक आप अपलोड करेंगे उस पर आपके फोटोग्राफ होना चाहिए, पूरी डिटेल्स होना चाहिए एड्रेस का और बैंक मैनेजर का यहाँ पर साइन होना चाहिए तथा बैंक का मोहर होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में आपको I hereby give my consent that the information documents provide uploaded by me may be subjected to verification at any stage by the government. Simply आपको इस पर टिक कर देना है और टिक करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर please confirm your demographic details in the document exactly matches with your demographic details in Aadhaar. मतलब फ्रेंड्स आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है वो आपके आधार के साथ मैच करना चाहिए। यदि यह सही है तो आप सिंपली यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स जैसे आप कन्फर्म पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ऑप्शन इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। Dear assistant, this service is free of cost till 14 जून 2023। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाता है तो सिंपली आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पर अपलोड हो चुका है और इस प्रकार से हमें मैसेज भी प्राप्त हो चुका है। यहाँ पर ट्रांजैक्शन स्टेटस सक्सेसफुल हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। पेमेंट डेट जो है एंड टाइम यहाँ पर लिखा रहा है, क्योंकि अभी जो है पेमेंट अमाउंट में जीरो दिखा रहा है, आप देख सकते हैं, क्योंकि अभी यह निःशुल्क है, मुफ्त में आप इसे कर सकते हैं 14 जून 2023 तक, इसीलिए यहाँ पर जीरो दिखा रहा है। इसके बाद आपको यहाँ पर चार्ज देना होगा। और फ्रेंड्स यहीं से आप अपने डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट, यहाँ पर आप अपने जो रिसिप्ट है उसको यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो सिंपली आप डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जो है एक्नॉलेजमेंट स्लिप आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ से सिंपली हमारा सारा प्रोसेस क्लियर हो चुका है और सिंपली हम फ्रेंड्स अब यहाँ पर गो टू डैशबोर्ड पर चले जाएंगे। यहाँ पर सिंपली हम नीचे चले आएंगे तो यहाँ पर आप डैशबोर्ड पर जैसे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं document update, यहाँ पर आपको एस आर एन या यू आर एन या ई I D number मिल जाएगा। क्रिएटेड डेट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। वैलिडेशन स्टेज में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा और इस प्रकार से आप यहाँ पर सारी जानकारी आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेटस में बताया जा रहा है कि your request has been reviewed by our back end operators and is currently being processed by our back end system. तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप अपने जानकारी को भी यहाँ पर देख सकते हैं, आप अपने स्टेटस को यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब आइए देखते हैं कि हमारा जो एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड हुआ है वह किस प्रकार से दिखाई देता है। तो आप इस प्रकार जैसे आप यहाँ पर डाउनलोड करेंगे तो आप देख सकते हैं ओपन पर क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप से यहाँ पर आपका एक्नॉलेजमेंट स्लिप देखने के लिए मिल जाएगा।
तो फ्रेंड्स I hope that कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और अंत में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं फिर से अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।